Hello friends, good evening you all. मैं Tilak Raj Sharma, PhD research scholar, department of political science, university of Jammu, आप सबका स्वागत करता हूं अपने नए लेक्चर में। हमने अपने पिछले लेक्चर में स्टडी किया था Panchayati Raj institutions, history and its development in India, 73rd and 74th constitutional amendment act. उस लेक्चर में हमने meaning of Panchayati Raj and how they are different from municipalities ये सब डिस्कस किया था and how they got constitutional recognition. दोस्तों, इसी के रिलेटेड एक बहुत इम्पॉर्टेंट टॉपिक है Panchayati Raj institutions in Jammu and Kashmir. Jammu and Kashmir एक ऐसी स्टेट है, यहाँ पर सेवेंटी थर्ड और सेवेंटी फोर्थ अमेंडमेंट एक्ट या फिर कोई भी सेंटर के कानून जो पंचायती राज इंस्टीट्यूशंस के रिलेटेड थे डायरेक्टली अप्लाई नहीं हुए। In spite of directly adapting the provisions of the Indian constitution and the Indian laws, हम लोगों ने जम्मू एंड कश्मीर में हमारे यहाँ पर अपने डिफरेंट लॉज को इवॉल्व किया। सो, इसीलिए जो PANCHAYATI RAJ SYSTEM JAMMU AND KASHMIR का है वो रेस्ट ऑफ कंट्री से टोटली अलग है। सो आई होप आपको हमारा ये आज का लेक्चर बहुत अच्छा लगेगा। अगर अच्छा लगे तो काइंडली मेरे इस चैनल को, मेरे लेक्चर को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और सब्सक्राइब करें। विदाउट वेस्टिंग एनी टाइम मैं अपना आज का लेक्चर ये शुरू करूँगा। सबसे पहले फ्रेंड्स, मैंने अपनी फर्स्ट स्लाइड में आपको समझाने की कोशिश की है कि structure of government in India किस तरह का है। सो, सबसे पहले अगर आप देखें तो टॉप पे यहाँ पर सेंट्रल गवर्नमेंट है, उसके बाद स्टेट गवर्नमेंट्स आती हैं, then followed by local government. When we are talking about local government, local government में हमने शुरू में देखा था पिछले लेक्चर में, अगर आप, मैं अपने डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक डाल दूंगा, काइंडली उसे विजिट करिएगा। सबसे पहले रूरल लोकल गवर्नमेंट बॉडीज़ आती हैं, उसके बाद अर्बन लोकल गवर्नमेंट बॉडीज़ आती हैं। In India rural local government और urban local government got constitutional recognition इनको मिलती है सेवेंटी थर्ड और सेवेंटी फोर्थ अमेंडमेंट एक्ट में।
सो, अब अगर हम रूरल लोकल गवर्नमेंट की बात करें, सबसे पहले ग्राम पंचायत, फिर ब्लॉक समिति और फिर जिला परिषद आई, और उसी तरह से सबसे लोएस्ट लेवल पे ग्राम सभा आती है। फ्रेंड्स, इन सारे स्ट्रक्चर को जब हम स्टडी करते हैं, पूरे स्ट्रक्चर को, इस स्ट्रक्चर के अंदर जब हम देखते हैं तो हमें एक ही चीज़ दिखती है कि हाउ, कि किस तरह से टॉप टू बॉटम, ऊपर से नीचे तक पावर को डिवॉल्व किया जा रहा है, पावर को डिसेंट्रलाइज किया जा रहा है। तो आज हम देखेंगे कि जम्मू एंड कश्मीर, कश्मीर के अंदर पावर को किस तरह से पावर्स को, डिफरेंट पावर्स को डिवेल, डिवॉल्व करके और डिसेंट्रलाइज करके ग्रास रूट लेवल पे देने की बात की गई, और इसकी हिस्ट्री क्या है और ये किस तरह से शुरू हुआ। So let's start. ये जो पिक्चर है ये मैंने जानबूझ के यहाँ पर लगाई है सो that आप देखें कि किस तरह से अपने लोकल अफेयर्स को लोकल तरीके से खुद सेल्फ डेवलपमेंट और सेल्फ एफर्ट के साथ इन इश्यूज़ को सॉल्व किया जा रहा है, चाहे वो एडमिनिस्ट्रेटिव हों, क्रिमिनल इश्यूज़ हों या सिविल मैटर्स हों। सो, अब पंचायती राज इंस्टीट्यूशन की जब हम बात करते हैं इन जम्मू एंड कश्मीर, तो ये दो फेसेस में डिवाइड किया जा सकता है जिसे स्टडी करना हो। एक फेस आपका प्री 1947 फेस और दूसरा post 1947 phase. Pre 1947 phase की अगर हम स्पेसिफिकेशन की बात करें तो यहाँ पर एक अथॉरिटेरियन रूल था, जहाँ पर जिसको हमारे यहाँ के प्रिंस महाराजा हरि सिंह उस समय रूल कर रहे थे, या फिर गुलाब सिंह से लेके अगर आप हरि सिंह तक आएँ। और पोस्ट 1947 पीरियड में आप देखते हैं जो नेशनल कॉन्फ्रेंस या फिर फर्दर पीडीपी, बीजेपी और कांग्रेस के रूल्स रहे हैं यहाँ पर। तो let's start with the pre 1947 period. दोस्तों, प्री 1947 पीरियड में सबसे जो इम्पोर्टेंट एस्पेक्ट आता है, जो फर्स्ट मेजर इनिशिएटिव लिया गया वो 1935 में लिया गया। ये आपको याद रखना है कब हमारे यहाँ पर पंचायती राज एक्ट सबसे पहला जो आया, village panchayat regulation act number 1 1935 में आया, महाराजा हरि सिंह इसे लेके आए। अब ये एक्ट क्या कहता है? दिस एक्ट स्टेटेड दैट, अब इसको ध्यान से देखिएगा, ध्यान से समझिएगा। It is expedient to establish in Jammu and Kashmir state the village panchayat. अब विलेज पंचायत को एक्सपीडियंट है, बहुत ज़रूरी है एस्टैब्लिश करना। क्यों? To assist in the administrative, civil and criminal justice. Please note this word, क्या लिखा गया कि एडमिनिस्ट्रेटिव, सिविल और क्रिमिनल जस्टिस में and also to manage the sanitization and common concerns of the village. ये सब करने के लिए हमारे यहाँ पर विलेज पंचायत होना बहुत ज़रूरी हो गया। So basically when we talk about the formulation of village panchayat and why it, it, it being became so you know mandatory, बहुत important, बहुत ज़रूरी क्यों हो गया? Because it was to you know extend the arm of government in civil and administrative matter. अब आप इस चीज़ को जब देखते हैं कि गवर्नमेंट जो है वो सेंट्रलाइज्ड है, अथॉरिटेटिव है, राजा रूल कर रहा है, उसको पता नहीं है कि गांव में क्या, क्या हो रहा है और किस तरह से काम किया जा रहा है। सो, सबसे पहले इन्होंने क्या किया, अपनी उसी गवर्नमेंट को सिविल और एडमिनिस्ट्रेटिव मैटर को एक्सटेंशन देने के लिए ये स्टेप उठाया गया, सो that गांव में जो क्रिमिनल जस्टिस हो या सिविल जस्टिस हो वो मेंटेन किया जा सके। सो फ्रेंड्स, I hope आपको ये समझ आया होगा कि इनिशियली इंटेंशंस क्या थी। सो, अब उसी पंचायत रेगुलेशन के अंदर इलेक्शन का क्या प्रोविज़न था, प्लीज़ इस चीज़ को बड़ा ध्यान से देखिएगा। 1935 के एक्ट के अंदर the provisions for the election of panches, पंच कितने होंगे डिपेंड करेगा 5 से 7। अब उनमें से क्या होगा, इन 5 से 7 पंचेस के बीच एक पंच जो होगा वो अपॉइंट किया जाएगा वज़ीर ए वज़ारत। वज़ीर ए वज़ारत मतलब there was a minister actually इसकी काउंसिल में, महाराजा की काउंसिल में, वो अपॉइंट करेगा एक आदमी को, एक पंच को, ताकि कंट्रोल किया जा सके। एंड this office, अब ये वज़ीर वज़ारत का जो ऑफिस है is also responsible, मतलब यही ज़िम्मेदार रहेगा रूल्स और रेगुलेशंस बनाने के लिए, किसके रिगार्डिंग, इलेक्शन के रिगार्डिंग, इलेक्शन टू पंचायत। अब देखिए सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ जो महाराजा के टाइम पे पंचायत को डिसेंट्रलाइजेशन क्यों नहीं कहा जाए, क्योंकि इसकी जो क्वालिफिकेशन थी to vote and to get elect, मतलब अगर आपने इलेक्शन लड़नी है या फिर वोट देना है तो उसके लिए क्वालिफिकेशन जो थी वो बहुत टफ थी। सबसे पहली क्वालिफिकेशन थी you are suppose to be a matric pass, आप 10वीं पढ़े लिखे होने चाहिए। Then आपकी जो प्रॉपर्टी है उस विलेज के अंदर वो 1000 रुपये से ऊपर हो, आपकी एनुअल इनकम 700 रुपये से ऊपर हो, और आप स्टेट के रेवेन्यू में, स्टेट के रेवेन्यू में टैक्स देते हो 5 रुपये का, और आपकी एज जो है वो 21 साल होनी चाहिए।
अब अगर आगे बात करें तो अब फंक्शन क्या रहेंगे, देखना ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि असाइंड फंक्शंस कौन-कौन से थे इन पंचायत्स को। सबसे पहला फंक्शन था कि टोटल फंक्शन असाइंड नंबर कितने थे आपके 58। अब जब 58 आपके टोटल फंक्शंस हैं उसमें से 47 सिर्फ और सिर्फ जुडिशियल मैटर्स, मतलब जो आपस की लड़ाइयाँ हैं, जम-, ज़मीन के मसले हैं या कुछ और चीज़ों को लेके मैट-, मैटर हैं जो सबजुडाइज हैं या जुडिशियल मैटर्स हैं, उनको सॉर्ट आउट करने के लिए सिर्फ और सिर्फ सैंतालीस, मतलब इत-, 58 में से सैंतालीस मैटर सिर्फ जुडिशियल थे। फिर जो नॉन जुडिशियल फंक्शंस में आते हैं, सबसे पहले सुपरविजन का, फिर दूसरी बात करें तो कंस्ट्रक्शन का, और फिर तीसरी बात करें तो मेंटेनेंस का। अब देखिए कितना रोल जो है वो कन्फाइन कर दिया गया, मतलब मोस्टली आपको सबसे ज़्यादा क्या है, आपने अपने वहाँ के जुडिशियल मैटर सुलझाने हैं, बाकी बचे हैं तो आपने सुपरविजन करना है, कंस्ट्रक्शन करना है या फिर मेंटेनेंस रिलेटेड जो भी आपके वहाँ के डेवलपमेंट के रिलेटेड काम है। अब इसी के अंदर एक और रेवोल्यूशनरी स्टेप इसी एक्ट के अंदर लिया गया, that was to establish a department of panchayat and rural development. मतलब पंचायत और रूरल डेवलपमेंट का जो डिपार्टमेंट है 1936 में एस्टाब्लिश किया गया under the revenue department. Please इस चीज़ को नोट रखिएगा, ये पूछा जाता है कई बार कि आपका रूरल डेवलपमेंट का, जैसे सपोज अब मोस्टली Panchayat Account Assistant की वैकेंसीज हैं तो उसमें ये क्वेश्चन पूछा जाएगा कि जो डिपार्टमेंट ऑफ पंचायत है ये कब एस्टाब्लिश किया गया, तो 1936, और ये किसके अंडर आता है, रेवेन्यू डिपार्टमेंट के अंदर। So it was under this department that Dehat Sudhar committee, अब एक नई स्पेशल कमेटी बना, बना दी गई, देहात सुधार कमेटी, सो मतलब village reform committee was organise to advise panchayats. अब इसमें 1941 में अमेंडमेंट होती है। अब अमेंडमेंट तो आपने करनी है क्योंकि एक रफ स्टेज से आपका एक्ट निकल रहा है, रिक्वायरमेंट बढ़ रही है, people were demanding and the political instability जो हमारे स्टेट में थी, नेशनल कॉन्फ्रेंस का इमर्ज हो गया था, emergence, so there was political activism also. So 1941 में अमेंडमेंट होती है इसी में। तो ये भी पूछा जाता है आपको किसी भी क्वेश्चन में कि बताइए 1935 के एक्ट के अंदर अमेंडमेंट किस साल हुई, तो क्वेश्चन इज 1941। अब इस अमेंडमेंट के अंदर ऑब्वियसली क्या है, तो आपने क्या देखा दिखाना है कि जो more and more powers were delegated, like for example to maintain public roads, है ना, पब्लिक रोड्स हैं उनको मेंटेन करने की, फिर प्रॉपर्टी को लेके प्रॉपर्टी जिसमें मूवेबल और इमूवेबल आए, आएगा, या फिर other structures of the village.
इनिशियली ये उसमें नहीं आते थे। So they were also given the power to levy taxes. Levy taxes क्या है? अब ऑब्वियसली पंचायत्स को इंडिपेंडेंट बनाना है, उनके पास पैसा हो, उस पैसे को मेंटेन रखने के लिए उनको लगा एक स्पेशल उनके अपने रिसोर्सेज हों, टू जनरेट रिसोर्सेज ऑल्सो, अपने रिसोर्सेज हों, इसीलिए उनको पावर दे दी गई विलेज पंचायत को कि आप टैक्स लगा लें। ओके, अब नेक्स्ट में अगर हम देखें तो सेकंड फेज आता है इसमें पोस्ट 1947 scenario. अब देखिए पोस्ट 1947 scenario बहुत टोटली डिफरेंट है। यहाँ पर डिफरेंट किस तरह से है? सबसे पहले आप देखिए national conference was again you know अपनी पावर में आ गई थी। सो नेशनल कॉन्फ्रेंस ने गवर्नमेंट बनाई मार्च 1948 में, मतलब मार्च 1948 में इन्होंने गवर्नमेंट बनाई। और जो 1944 का जो डॉक्यूमेंट था, नया कश्मीर डॉक्यूमेंट, उसमें जो प्रोमिसेस की गई थी कि डेमोक्रेसी को डिसेंट्रलाइज किया जाएगा और विलेज लेवल तक लेके जा, जाया जाएगा, तो वो जो प्रॉमिस फुलफिल करने के लिए इन्होंने क्या किया, जो नया एक नया government replace the Panchayati Raj Act 1935, okay, with Act 5 of Samvat 2008 in 1951, मतलब 51 में नया पंचायती राज एक्ट ये लेके आए, पुराने वाले को रिप्लेस कर दिया, अब नया एक्ट, मतलब this was the step 2, second act. The act provided for the establishment of panchayat of villages, मतलब पहले एक विलेज में नहीं, अब विलेजेस में पंचायत होगी। 5 to 7 village, please note, were covered by one panchayat, मतलब एक पंचायत के अंदर 5 से 7 गांव होंगे। And the panchayat units were generally coexistence, please इसको गलती से हो गया, विद द रेवेन्यू हल्कास। सो जब हम बात इसकी करते हैं यहाँ पर, तो अब यहाँ पर आप देखें कि पंचायत को इन्होंने क्लब कर दिया। जैसे हर एक गांव में एक पंचायत रहती थी, अब इन्होंने क्या कहा कि 5 से 7 गांव की एक पंचायत होगी और वो पंचायत क्या करेगी, रेवेन्यू हल्का, मतलब उनको रेवेन्यू जनरेट करने के लिए और के लिए पावर्स दे दी गई और उनको बाद में हल्का पंचायत कहा गया।
अब यहाँ पर देखिए 1947 scenario के पोस्ट में क्या-क्या हो रहा है। अब इसी 1951 एक्ट का जो एक स्पेशल फीचर था वो क्या था, that it provided for a joint committee of panchayat. Please note, it provided for the joint committee of panchayat. Okay, this joint committee of panchayat, these committees mostly were empowered to perform inter panchayat development work. अब देखिए जो जॉइंट कमेटी क्या करेगी, इंटर पंचायत डेवलपमेंट वर्क को देखेगी। मतलब एक पंचायत का दूसरी पंचायत में या दूसरे से तीसरे का या इन दोनों तीनों पंचायत के बीच में जो इश्यूज आते हैं उनको देखेगी। The main sources of revenue were fee levied in judicial cases. Suppose इसका क्या हुआ कि अगर एक जुडिशियल केस है कोई, ठीक, हमारे पास केस आता है तो हम उनसे एक फ़ीस चार्ज करेंगे, या किसी मसले में हम किसी के ऊपर फ़ाइन, अ, रखते हैं कि आपको, आपने ये जुल्म कर लिया तो आपको सज़ा के तौर पे हम 200 रुपये फ़ाइन करेंगे, 500 रुपये फ़ाइन करेंगे या 1000 रुपये फ़ाइन करेंगे। So that actually became a source of revenue. And उसके बाद दूसरा क्या था, वॉलंटरीली कंट्रीब्यूशन, मतलब जो लोग खुद देंगे कि उनको पता है कि पंचायत अच्छा काम कर रही है, हमारे पास पैसा है तो हम खुद कंट्रीब्यूशन करेंगे। From the people, taxation another, contribution from village cess fund, village cess fund obviously, and the distribution from the government. अब गवर्नमेंट भी तो कुछ कंट्रीब्यूशन प्रोवाइड करेगी ना, तो ये सारे इश्यूज जो हैं ये पंचायत का रेवेन्यू जनरेट करते थे और इसी से इंटर पंचायत या फिर पंचायत लेवल पे काम होता था। सो टोटल इन 1951 540 पंचायत एस्टैब्लिश की गई और 1954 में जाके इनका फिगर रोज़ हो गया आपका टोटल 571, जिसके अंदर कितने विलेजेस आते थे, 4774 विलेजेस। सो अब क्या होता है कि जब हम नेशनल लेवल पे बात करें, ये तो हमारे जे एंड के स्टेट की बात है, बट जब नेशनल लेवल पे हम बात करते हैं तो नेशनल लेवल पे दो प्रोग्राम शुरू किए गए थे। One was community development programme and then another was national extension services. And the third one, you know, there emerged a committee called Balwant Rai Mehta committee, which, uh, suggested कि अब अगर PANCHAYATI RAJ को और जैसे लोगों का मास पार्टिसिपेशन PANCHAYATI RAJ में नहीं हो पा रहा है, communal sorry this community development programme में नहीं हो पा रहा है, तो इन्हीं प्रोग्राम को फर्दर एक्सटेंड करने के लिए आपको PANCHAYATI RAJ इंस्टीट्यूशंस में मैक्सिमम फंड्स जनरेट करने पड़ेंगे, अ, इन्वेस्ट करने पड़ेंगे, so that people be motivated for the development of their own areas. So Jammu Kashmir You know government also has taken an initiative you know to revolutionize and to make their democratic institution, these, these institution of Panchayati Raj as more progressive. And इसी तरह से हमने सबसे पहले, अब देखो एक कंड्यूसिव इन्वायरमेंट अपने पंचायती राज की फंक्शनिंग के लिए हमने कैसे किया। सबसे पहले अगर हम बात करें तो हमने यहाँ पर क्या किया, सबसे पहले लैंड रिफॉर्म्स किए, जो बिग लैंडेड एबोल्यूशन एक्ट हम लेके आए, और उससे क्या हुआ, जितने भी लैंडलेस लोग थे हमारे यहाँ, जैसे for example land to the tillers movement चली, जितने भी लोग थे लैंडलेस उनको ज़मीन मिली, ज़मीन मिली तो वो अपना कारोबार करना शुरू हो गए, खेती बाड़ी करना शुरू हो गए, एक एग्रीकल्चरिस्ट क्लास डेवलप हो गई। तो उसी एग्रीकल्चर सेक्शन ने बाद में बहुत पार्टिसिपेट किया, you know, because the government was able to build the trust, belief, faith among the masses. So एक ऐसा scenario यहाँ पर डेवलप, मतलब बन के आया, जिससे क्या हुआ, हमारे यहाँ पर पंचायती राज बहुत ज़्यादा स्ट्रेंथन होना शुरू हुए। सो अब next step after Balwant Rai Mehta committee, जब हम यहाँ पर एग्रीड हुए उस उनकी रिकमेंडेशन से, बलवंत राय मेहता कमेटी की रिकमेंडेशन से, तो हमने क्या किया, Jammu and Kashmir village Panchayat act 1958 लेके आए। प्लीज़ इसको समझिएगा। अब इस एक्ट ने क्या कहा कि एक टू टायर स्ट्रक्चर हो PANCHAYATI Raj SYSTEM का, मतलब टू टायर PANCHAYATI Raj SYSTEM इसने एनविसेज किया, हमें बताया कि होना चाहिए। One gram panchayat at the village level and then block panchayat board at block level. मतलब जो आज आपकी ब्लॉक समितिज हैं, they were initially called under this act as block panchayat board. अब this act empowered the state government. अब इसने क्या कहा, स्टेट गवर्नमेंट को क्या पावर दे दी, to establish by notification a panchayat in every village. अब इस चीज़ को समझिए, पहले क्या था, क्लस्टर ऑफ विलेजेस को लेके पंचायत बनाई जाती थी, लेकिन अब इन्होंने क्या कहा कि हर एक विलेज में एक पंचायत हो, या फिर अगर नहीं हो पाती है, अगर वहाँ की पॉपुलेशन कम है या टेरिटरी कम है, तो आप ग्रुप ऑफ विलेजेस में एटलीस्ट एक पंचायत तो डेवलप करें। सो अंडर दिस एक्ट कोई भी पंच, सरपंच या नायब सरपंच इसको रिमूव किया जा सकता है, मतलब government can remove any panch, sarpanch और नायब सरपंच फ्रॉम ऑफिस। अब उसके ऊपर अगर केस आता है, in case of conduct in office, अगर वो अच्छा काम नहीं कर पा रहा है, and his removal was desirable in the interest of public, अगर पब्लिक के इंटरेस्ट में लगे तो इनका रिमूवल किया जा सकता है। So the act also provided you know the panchayats Uh, establishment of panchayat at block level also, or you know, uh, uh, the at above level also. So this next is Jammu and Kashmir Panchayat Ra-, Panchayati Raj Act 1989, और ये अमेंड हुआ 1911 एंड 2014 में। प्लीज़ इस चीज़ को बहुत अच्छे से पढ़िएगा, इससे आपको मैक्सिमम क्वेश्चंस आएंगे। मैं यहीं पर आपको बताऊंगा कि क्वेश्चन कौन-कौन से पूछे जाते हैं, तो इस चीज़ को ध्यान से सुनिएगा। सबसे पहले it introduced in Jammu and Kashmir assembly in April 1988। Please note this date. और पास कब हुआ? मार्च 1989 में। मतलब अप्रैल एटीन, uh, दिस अप्रैल 1988 में ये इंट्रोड्यूस होता है असेंबली में और पास होता है 1989 में। तो ये चीज़ याद रखिएगा, मंथ कौन सा था? मार्च। और गवर्नर ने अपनी एसेंट इस एक्ट को कब दी? जुलाई 1989 में। अब देखिए यहाँ पर और बाकी जितने भी एक्ट्स अभी तक आए उनमें डिफरेंस क्या था। For the first time an act was named as, अभी सबसे पहली बार पंचायती राज एक्ट, क्या इसका नाम रखा गया? Panchayat Raj Act, rather than village panchayat or regulation act or you know village panchayat regulation act, उसका नाम ना रख के इन्होंने पंचायती राज एक्ट नाम रखा। So the former applies the promotion of Panchayat Raj in state, but the later applies implies the promotion of Panchayati Raj at village level. Okay, block, district or at a village level. Please understand this. Direct election of panchis, this is very important. पहले इलेक्शन जो होती थी वो इनडायरेक्ट होती थी या फिर कहीं ना कहीं हाथ खड़े करके ही इलेक्शन हो जाती थी, but now the instrument of direct election was asked to use for panchis, sarpanchis and chairman of BDC. BDC मतलब block development council. The act provide for a three-tier system of Panchayati Raj consisting of from top to bottom. At the top there is District Development and Planning Board या District Planning and Development Board. Then at the second and middle stage there is a Block Development Council. Then there is a Halka Panchayat at the bottom. Now let's talk about Halka Panchayat, the very basic unit of uh, this 1989 Act, Halka Panchayat. Halka Panchayat, the number of panches fixed by authority from time to time. So there is no fixed number of panches, you know, defined and decided. So if they feel like there is no representation to women, कि अगर औरतों को रिप्रेजेंटेशन नहीं है या एससी और एसटी कम्युनिटी को रिप्रेजेंटेशन नहीं है because their population is scattered and women were kept out of the power, अगर इनको रिप्रेजेंटेशन नहीं मिल रही है तो they will be given representation but not maximum to 2 members. Okay, then अब फंक्शंस क्या-क्या होंगे, मतलब a vast, actually a vast list of functions were introduced to and assigned to the halka panchayats. सबसे पहले आपने डेवलपमेंट प्लान को प्रिपेयर करना है, फिर आपने अंडरटेक करना है measures for the implementation of those development plans, मतलब सबसे पहले आपने प्लान चार्ट आउट करने हैं, उसके बाद आपने उनको किस तरह से इम्प्लीमेंट करना है ये भी खुद ही डिसाइड करना है। Then third, the you know function was assigned to deal with soil conservation, obviously यहाँ पर तो बहुत ही ज़रूरी था। वाटर मैनेजमेंट, जैसे for example if you talk about Jammu and Kashmir and particularly in Jammu, Jammu की अगर हम सबसे बा-, ज़्यादा बात करें, मोस्टली हमारे यहाँ पर कंडी एरियाज़ हैं, तो कंडी एरियाज़ की जब बात करते हैं तो water management became necessity. And water management की जब बात करें, the role of panchayat became imperative, very important. Then social forestry, then rural industrialization, मतलब जो आपकी स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज़ हैं, then agriculture, sheep and animal husbandry, sanitation, health and other welfare program, regulation of buildings, shops, entertainment houses and checking of offensive or other matters also. Then second institution is BDC. You know, when we talk about BDC, Block Development Council, इसमें कौन-कौन होता है? It consisted of chairman जो इसका होगा, all sarpanches of halka panchayat, मतलब एक टॉप में चेयरमैन होगा, उसके नीचे सभी सरपंचेस ऑफ हल्का पंचायत इसके बीच में आएंगे, falling within the block and chairperson of the marketing societies. Yes, this is very important, मतलब extra person was added like chairperson of marketing societies या कोऑपरेटिव सोसाइटीज जिनको आज के टाइम पे कहा गया। Then provisions for nomination, obviously मैंने ऑलरेडी बताया आपको, जैसे पिछली, अ, हमने स्लाइड में बात की कि अगर विमेंस को या एस सी एस टीज़ को एडिक्वेट रिप्रेजेंटेशन यहाँ पर नहीं मिल पा रही है तो गवर्नमेंट के पास प्रोविज़न है या चेयरमैन किसी दो लोगों को मैक्सिमम स्ट्रेंथ, तीनों लोगों, तीनों ग्रुप में से एस सी एस टी और वुमेन में से मैक्सिमम स्ट्रेंथ दो लोगों को रिप्रेजेंट नॉमिनेट कर सकता है इस बॉडी के लिए, जिसे बी डी सी कहा गया।
Then block development officer, जिसको बीडीओ कहते हैं, ब्लॉक डेवलपमेंट ऑफिसर इसका सेक्रेटरी होगा, किसका? बीडीसी का। The main functions of BDC include construction, maintenance, supervision of an inter halka panchayat communication system. अब इंटर हल्का पंचायत कम्युनिकेशन सिस्टम को क्या कहेंगे आप? लाइक like कोई भी फॉर एग्जांपल दो पंचायत हैं या चार पंचायत हैं या पांच पंचायत हैं, इन पंचायत का जो कम्युनिकेशन हो रहा है ये उनमें एक बैलेंस करेगा और उसमें टेक्निकल और एडमिनिस्ट्रेटिव मैटर को बताएगा, उनको बोलेगा कि इस तरह से काम करना है, या उनमें एक चैनल, एक कम्युनिकेशन डिफरेंट प्रोवाइड करेगा डिफरेंट पंचायत के बीच। Then district planning and development board, अब इसमें कौन होगा? Comprising chairpersons, chairpersons of the block councils of district. अब देखिए, अब एक डिस्ट्रिक्ट के अंदर अगर जितने भी ब्लॉक हैं उसके जितने भी चेयरपर्सन्स हैं वो सारे इसके मेंबर्स होंगे। देन मेंबर ऑफ पार्लियामेंट, मतलब जो एमपी है उस एरिया का, उस डिस्ट्रिक्ट का, वो उसमें उसका मेंबर होगा। Then member of the state legislative assemblies and council representing the areas, मतलब स्टेट लेजिस्लेचर, चाहे वो काउंसिल का मेंबर है चाहे वो असेंबली का मेंबर है, उस एरिया को रिप्रेजेंट करता है तो वो उसका मेंबर होगा। देन द चेयरपर्सन इसका कौन होगा? Town area, sorry, chairperson of the town area committee at the district and president of the municipal council. मतलब सबसे ऊपर, मतलब इसके मेंबर कौन कौन से होंगे? Chairperson of this block councils, then MP, then MLA, MLCs, then chairperson of the town area committee at the district and municipal council है तो उसका जो चेयरपर्सन होगा। अब इसको जो हेड करेगा, जो इसको चेयर करेगा, that will be the district development commissioner, जिसको आप डीसीबी कहते हैं। अब इसके मेन फंक्शंस कौन कौन से होते हैं? सबसे इंपॉर्टेंट है, the main function of the board shall be to consider and guide, क्या है? Formulation of the development plan. District तौर पे जो जिला, जिले के तौर पे, जो जिले के स्तर पे जो प्लान को फार्मूलेट करना है वो सारा काम इसी का है। देन इंडिकेट प्रायोरिटीज़, मतलब कौन सा काम कब करना है और किस काम को कहाँ पर करना है वो सारा यही डिसाइड करेंगे। नॉट ओनली डिसाइड करेंगे लेकिन उसको रिव्यू भी करेंगे कि कितना काम हुआ है कितना नहीं हुआ है। देन उसको स्टडी करेंगे, उनको रिव्यू करने के बाद पीरियोडिक अचीवमेंट्स कितनी रहीं। Then formulate and finalise the plan and non plan budget, मतलब डिस्ट्रिक्ट का बजट जो प्लान और नॉन प्लान में आता है उसको भी इसी ने स्टडी करना है और लेआउट करना है। And to lay down policy guidelines and approve budget of B D Cs. B D Cs जितने भी हैं उनको सभी को कितना बजट कहाँ पर जाना है, मतलब this is the top at the hierarchy and this will decide the overall, you know, the working at the district level, which include both the block development councils and the panchayats. Then this will take also steps to elevate poverty and employment regeneration, employment generation. अब 1989 का जो आपका एक्ट है, it also provided for Panchayat Adalat. As per the provision of this act, the Adalat shall comprises 5 members to be nominated by the government out of the panel prepared by prepared and recommended by Halka Panchayat out of its electorate. क्या कहते हैं कि 5 लोगों को गवर्नमेंट नॉमिनेट करेगी, मतलब जिसे पंच कहा गया, 5 लोगों को गवर्नमेंट नॉमिनेट करेगी, किसमें से? Prepared and recommended by Halka Panchayat, एक पैनल हल्का पंचायत रिकमेंड करेगी उसी में से। For a term of 5 year, मतलब 5 साल के लिए उनका पीरियड होगा, लेकिन वो पढ़ा लिखा होना चाहिए एंड 30 साल से ऊपर उसकी उम्र होनी चाहिए। Not be a sarpanch और पंच, मतलब वो ना सरपंच हो ना पंच हो, and not to be in the employment of government and local body, ना वो नौकरी पेशा हो या फिर किसी कॉरपोरेशन में कोई काम ना करता हो। Every member of the adalat including chairperson shall be deemed to be public servant within the meaning of section 21 of RPC. मतलब जो रणबीर पैनल कोड है उसकी सेक्शन 21 है, उसमें क्या कहते हैं कि ये जो 5 लोग जिनको गवर्नमेंट इलेक्ट करेगी to supervise and to see the judicial system, उनको deemed as as a member treat किया जाएगा कि that they are in government services. And thus panchayat adalat, अब जो अदालत है पंचायत की, enjoy both criminal and civil jurisdiction. The constitution of the Panchayati Adalat at Halka level, you know, would become and, uh, an And an inspiration and what we next called the progressive step in the whole of the country, uh, in whole of the country also. So this is Panchayat Adalat as a separate office. ये एक इनोवेशन हुआ इंडियन, अ, अ, पूरे इंडियन PANCHAYATI RAJ इंस्टीट्यूशंस के अंदर। सो, अब इसमें जो अमेंडमेंट हुई नाइनटीन फोर्टी, अ, नाइनटीन एटी नाइन के एक्ट के अंदर, सबसे पहले मैंने अमेंडमेंट का आपको बोला कि 2011 में एक अमेंडमेंट हुई और 2014 में। बट अब एक्चुअली अमेंडमेंट आई क्यों, that is very important. पूरे कंट्री के अंदर एक यूनिफाइड PANCHAYATI RAJ SYSTEM function कर रहा था, जबकि जे एंड के का बिल्कुल अलग था। और जब जे एंड के के PANCHAYATI RAJ SYSTEM की हम बात करें तो this is a voluntarily contribution to the development at the community level and at the village level. But हमारे यहाँ की जो, अ, जो PANCHAYATI RAJ SYSTEM था ये टोटली अलग था सेंटर से, बिकॉज हमारे PANCHAYATI राज इंस्टीट्यूशंस को कॉन्स्टिट्यूशनल रिकग्निशन नहीं थी और जो फ़ायदे, जो बेनिफिट सेंट्रल लेवल पे मिलते थे अंडर सेवेंटी थर्ड और 74th Amendment एक्ट में, वो यहाँ पर नहीं मिलते थे। So an amendment proposed finally in 2014 regarding, you know, uh, in the uh, regarding, you know, about the remuneration given to the elected panches and sarpanches, कि उनको भी भाई कुछ पैसा मिले so that they can work more progress, progressively. And this amendment was celebrated and, you know, accepted widely by all the members of panches, uh, all the members of panchayats, BDC and the district development board, and you know unanimously passed by both the houses of state legislative council and assembly also. So, but in last year what happened? The article 370 abrogated, and the problem जो थी हमारे यहाँ पर कि सेंटर का कोई भी लॉ डायरेक्टली अप्लाई नहीं होगा और स्टेट को मजबूर किया गया अपने अलग से फंक्शन करने के लिए, जो हमारे फाउंडिंग फादर्स थे जम्मू एंड कश्मीर स्टेट के उस दिनों। तो जब एब्रोगेट किया गया तो अब हमारे यहाँ पर डायरेक्ट सेंट्रल लॉ अप्लाई होते हैं। सो जो कॉन्स्टिट्यूशनल सेवेंटी थर्ड और 74th Amendment एक्ट थे, after the abrogation of 370 are direct, मतलब you know they are now directly applied to Jammu and Kashmir.
सो, जो प्रॉब्लम थी हमारे यहाँ पर वो अब दूर हो चुकी है। अब एक progressive structure of Panchayati Raj system यहाँ पर इवॉल्व होगा और मैं आशा करता हूँ कि एक जो एसेंस ऑफ डेमोक्रेटिक डिसेंट्रलाइजेशन और participation within an democratic democratic level पे हमारे लोगों की है, वो एक बिल्कुल you know procedural और सब्सटेंशियल वे में आए। तो मैं आशा करता हूँ कि हमारे जितने भी लेक्चर हैं आप सभी एंजॉय करें उनको, और अगर कोई कमी मेरे इन लेक्चर्स में आपको दिखे तो आप काइंडली कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। और अगर मेरा ये लेक्चर आपको अच्छा लगा हो काइंडली इसे सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबाएं। मैं बहुत एनकरेजमेंट फील करता हूँ जब आप कमेंट करते हैं। Thank you, thank you so much.